नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चानेर्थन बंदरी आयुर्वेदा में आयुर्वेद में चेविन प्रश का बड़ा महत्व बताया गया है यह एक ऐसी आयुर्वेदे कोशधी है जो बच्चे से लेकर बुड़े तक सब को निरोगी रखती है चेविन प्रश को बनाने के लिए 40-50 घटकों की जरूरत पड़ती है इसमें मुख्य घटक आवला होता है ताजा आवला विटमिन सी का बहुत ही अच्छा स्त्रोत होता है इसे सुखाने या जलाने के बावजुदिस में मौजूद विटमिन सी की मात्रा कम नहीं होती है चेविन प्राश में और शदिय गुणों से बरपूर लगभग 36 तरह की जड़ी बूटियां होती है केशर नाग केशर पिपली छोटी इलाइची बालचीनी शहद और तेजपत्ता पाटला अरणी गंभारी विल्वर्शोनिक की चाल नागमुथा पुष्करमूल कामलगटा सफेब मूसली सहित कई वनस्पतियों को मिला कर चेविन प्राश तयार किया जाता है ऐसा कहा जाता है है कि चेविन प्राश की खोज तो उन्होंने अश्विनी कुमारों से कोई ऐसी औशुदी बनाने का आगरह किया जिससे वे अपना योवन फिर से पासके उसके बाद अश्विनी कुमारों ने चेविन रिशी के लिए चेविन प्राश बनाया जिसके सेवन के बाद रिशी चेवन ने फिर से अपने यौवन को प्राप्त कर लिया इसलिए चेवन रिशी के नाम पर ही चेवन प्राश का नाम पढ़ा है 54 प्राष के फाइदे बढ़ाएं रोग प्रतेरोधक शम्ता चहवान प्रश्फो इम्युनिटी इन हिंदी 54 प्राष एक आयूर वेद एक स्वास्थे टॉनिक है जो स्वास्थे को बनाया रखने और रोग प्रतेरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए उप्योगी है रिशी चरक के अनुसार चेविन प्राश एक पूंट स्वास्थे सप्लीमेंट है जो बीमारियों से लड़ने और रोगों से रोग थाम के लिए बहुत मददगार है जैसा की पहले भी बताया हैं कि चेविन प्राश की मुख्यों सामगरी है आवला जिसमें विटमिन सी प्रचुर मात्रा में होता है और जो इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए सहायक है चेविन प्राश है एक काया कलप औशदी चेवान प्रिश के लाभ फर स्केन रिजुविनेशन इन हिंदी चेविन प्राश आयुर्वेदिक चिकित्सा विज्यान में एक बहुत ही अच्छी काया कलप करने वाली औशदी है आजकल की इस भाग दोड़ वाली जिंदगी में हर व्यक्ती तनावर थकान से गुजरता है आजकल लोग स्वस्थ रहने के लिए कई तरह के पूरग का उप्योग करते हैं ताकि शरीर उसे विशाप्त प्यतार्थों और दिमाग से तनाव को बाहर निकाला जा सके चेविन प्राश भोजन सिम्बंधी आदतों दूशित वातावरन और जंक फ्यूट की वजह से होने वाली पोशन संबंधी विकारों को दूर कर पोशन की आवश्कता को पूरा करता है चेविन प्राश खाने के लाब हैं बढ़ती उम्र को रोकने के लिए चेवान फ्रिश्वर आंठी एजिंग इन हिंदी चेविन प्राश उम्र को कम करने वाली ओशर्थ ही है जिसमें बहुत सारे एंटी ओक्सिडेंट्स होते हैं जो हमारी त्वचाको फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुक्सानों से बचाते हैं यह कोशिकाओं में पोशक तत्व को सुधारने का काम करते हैं यह दिल को मजबूत बनाते हैं और दिमाग में ऑक्सिजिन की आप उर्ती करते हैं इसमें मौजू दावले में विटिमिन सी भरपूर मात्रा में होता है और यह एक अच्छा एंटियोक्सीडेंट है इसलिए इसको नियमित रूप से खाने से चेहरे पर जुरियां और फाइन लाइन्स की मात्रा कम हो जाती है इसलिए अगर आप हमेशा खूब सूरित और जवान दिखना चाहते हैं तो चेवन प्राश का भरपूर सेवन करें ऐसा देखा गया है कि आज गल्यूबकों में हरिदय की बीमारियां बहुत अधिक हो रही है चावन प्राश में ऐसे जड़ी बूटियां पाई जाती है जो रक्त परिसंचारण प्लट सिक्योलेशन को सही करती है और शरीर से गयंदगी को बाहर निकालने में सहायता करती है चेवन प्राश रिदय की मानस्पेशियों को शक्ती प्रदान करता है यह दिल की धड़कन को भी नियंतरित करता है चेविन प्राश का उप्योग करे मस्थिश्क के लिए चेवान प्रिश्फ मेमरी इन हिंदी यह मानसिक शम्ताओं को बढ़ाने के साथ ही अनिद्र, स्मरन शक्ति, पागलपन, अलजाइमार रुग और अन्य मस्थिश्क संबंधी बीमारियों के लिए फाइदे मन्ध है चेविन प्राश दिमाग को तेज करता है और स्मरन शक्ति बढ़ाता है यह मस्थिश्क के कार्य को और भी बेहतर बनाने में मदद करता है चेविन प्राश के लाब है पाचन तंत्र के लिए उप्योगी चेवान फ्रिश्फ वाइज़ेस्चन इन हिंदी चेविन प्राश पाचन शक्ती में सुधार करता है, यह आमाशे आदू जिगर आदी अंगों को शक्ती प्रदान करता है और उनका पोशन करता है यह कपच के लिए भी उपयोगी होता है यह आदो को भी मजबूत करता है पेट के कैंसर के खत्रे को कम तरता है चेविन प्राश जहवान प्रश्फो कैंसर इन हिंदी चेविन प्राश में सैपोनिंग्स की अच्छी मात्रा होती है जो पिट के कैंसर के खत्रे को कम तरती है सैपोनिंग्स पित के लिवनों को बांधता है और जिससे पेट के कैन सक्य होने का खत्रा कम हो जाता है चेविन प्राश खाने के फाइदिश वसन प्रणाली के लिए चेवान प्रश्व कॉफिन हिंदी चेविन प्राश वसन प्रणाली के संक्रमनों पर प्रतिबंध लगाता है सर्दी जुकॉम को होने से रोगता है, खांसी को ठीक करता है, फेफडों को बल देकर फेफडों के कार्य में सुथार लाता है, जो लोग सांस के रोगों या दमे से परिशान है, या उनके लिए भी उत्तम है, जेविन प्राश में पाए जाने वाला आवला शरीर के प्रतिरक प्रणाली, इमिन सिस्टम, को तो मजबूत करता ही है, साथ ही बार बार होने वाले जुकॉम या अलची से भी छुटकारा दिलाता है, जो लोग बार बार जुकॉम से पीड़ित रहते हैं, खास कर सर्दी में उनके लिए चेविन प्राश एक वर्दान की तरहें हैं। इसके रोज सेवन से साफ और चमकदात वचा प्राप्थ होती है। चेविन प्राश का सेवन है पुराने रोगों में लाबकारी चेवान प्रिश्वार डिजीज इन हिंदी। चेविन प्राश एक रासायन और शदी है जो कोशिकाओं और उतकों का उत्थान रीजेनरेशन करती है और पुराने रोगों के उपचार में सहायक होती है। रोग अनुसार और शदी देने के साथ साथ यदी चेविन प्राश का प्रयोग भी किया जाए तो यहाँ उस रोग को और जल्दी ठीक करता है। चेविन प्राश के अने अलाब हादर बेनेफिट्स ओफ चेवान प्रशन हिंदी। चेविन प्राश के सेवन से शरीर की हड़ियों में कैल्शम का अफ्शोशन बढ़ता हैं जिससे हड़ियां और दांत मजबूत होते हैं। चेविन प्राश में प्रोटीन की मात्रा कम होती है। फिर भी ये शरीर में प्रोटीन के संचलेशन को बढ़ाता है जिससे मानस्पेशियों में लचीला पन बढ़ता है। ये प्रजननक्षमता को सुधारता है। महिलाओं में मासिक धर्म को नियमित करने में मदद करता है। गर्भवती महिलाओं में चेविन प्राश हीमोगलोबिन की स्थर हीमोगलोबिन लेवल को बढ़ाता है और पोशक तत्वों की जरूरत को पूरा करता है। चेविन प्राश में रक्त वर धकगुन होते हैं जिसे यह रक्त में ही मोगलोबिन की मात्रा को भी बढ़ाता है इसके अलावा यह खून को भी साफ करने में भी सहायक होता है चेविन प्राश घाव भरने की प्रक्रिया को बढ़ाता है 56 की खुराक चयवान पृष्डो सचिन हिन्दी 47 खुराक प्यक्ति के पजाने की क्षमता पर निर्वर करती है चयवन प्राश की सामान्या और शाधिय अमात्रा वह खुराक इस प्रकार है शूनिय सेकंड एक साल की उम्र के बच्चों को जवन प्राश का सेवन नहीं कराना जाहिए लेकिन स्तनपान कराने वाली माताओं के द्वारा इसके सेवन से बच्चे और माता दोनों को लाब होगा एक सेकंड पांच साल की उम्र के बच्चों को दो तशमलव पांच सेकंड पांच ग्राम यानि आधा चमच दिया जा सकता है शे सेकंड पारह साल की उम्र के बच्चों को पांच तो साथ तशमलव पांच ग्राम यानि की लगभग एक चमच दिया जा सकता है 12 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों को 5 तो 15 ग्राम यानी दिन में 1 से 2 चमच दिये जा सकते हैं गर्भवती महिलाओं को 54 का आधा चमच ही काफी होता है पर गर्भावस्था के दिनों में 2 चमच से ज्यादा 54 लाबकारी नहीं माना जाता है 54 खाने का समय चेवान प्रिशीटिंग टाइम इन हिंदी 54 खाने का उचित समय सुबह खाली पेट होता है सामानिय रूप में 54 एक बार ही लेना परियाप्त है स्वास्थय अनुसार इसे दिन में 2 बार भी लिया जा सकता है वैसे तो चेवन प्राश हर मौसम में सेहत के लिए लाबकारी होता है पर सर्थियों के मौसम में इसका सेवन स्वास्थि के लिए बहुत ही फाइदे मंद माना जाता है क्योंकि यह सर्थियों में ठंडी हवा के कारण होने वाली सर्दी जुकॉम की रोक थाम के लिए बहुत ही अच्छी और शधी है चविन प्राश खाने का तरीका How to take चेवान प्रोडिशन हिंदी चेविन प्राश को ऐसे भी खाया जा सकता है या फिर आप इसका सेवन दूद के साथ पी कर सकते हैं और आप जीवन भर के लिए इसका सेवन कर सकते हैं खटी और मसालेदार वस्तूओं का सेवन चेविन प्राश खाने के आदे घंटे बाद ही करें क्यूंकि मसालेदार खाना जड़ी बूधियों के प्रभाव को कम कर देता है सही चेविन प्राश को पहचानना बहुत ही ज़रूरी है और इसे पहचानने के भी कई तरीके हैं उनमें से कुछ इस प्रकार है सही चेविन प्राश में दाल चीनी, इलाईची और पिप्पली की खुश्बू आती है आम तोर पर चेविन प्राश का स्वाद हलका खटा होता है इसमें दाल चीनी और पिप्पली का स्वाद और मीठा कम होता है चेविन प्राश को पानी के साथ भी जा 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 सकता है आप च चेविन प्राश को सही से पकाहाया नहीं गया है। चेविन प्राश बनाने की विधी हाँ टु मेक चेवान प्रिश आट होम इन हिंदी। चेविन प्राश को मुख्य तह 50 आयुर्वेदिक दुर्वियों को मिलाकर बनाया जाता है आजा आवला फल और सभी ओशित। दुर्व्य को 13 हलट पानी में डालकर एक बड़े बरतन में उबालें। जब पानी का आठवा हिस्सा रहे जाए तो आवले के बीजों को अलग करें और आवले के गुड़े को अलग निकालें। इस तरह बाकी बचे हुए पानी को चान कर सुरक्षित। रख ले, अब आवला के गुड़े को अच्छी तरह से 300 मिलिलीटर घी और तिल के तेल में भून ले और जब घी तेल अलग हो। जाए तो इसको एक तरफ रख दे, अब बचे हुए पानी को दोबारा गरम करें और जब यह आधा रह जाए तो 2.5 किल ग्राम। चीनी डाल कर दोबारा पका कर चाशानी बना ले, अब भून कर सुरक्षित रखे हुए आवला के गुड़े को इस चाशानी में मिला कर गाड़ा हुने तक पकाएं अब इस मिश्रण में 300 ग्राम शहद, 200 ग्राम तुगाक्षरी, 100 ग्राम पिप्पली, 50 ग्राम तेजपत्र और 50 ग्राम छोटी इलाईची और 50 ग्राम नाग केसर को मिलाएं इस प्रकार आपका चेवनप्राश बनकर तयार है, चेवनप्राश के नुकसान चेवनप्राश के नुकसान इन हिंदी, हाला कि चेवनप्राश से कोई गंभीर दुश्प्रभाव नहीं होते हैं, पर कुछ के अनुभव के आधार पर यहां कुछ दुश्प्रभावों के बारे में बताया जा रहा है। चेवन प्राश का सेवन दूद के साथ किया जाता है, ऐसी हालत में चेवन प्राश का सेवन दूद के साथ करना छोड़ देना चाहिए, कुछ लोगों को पेट में जलन रहती है, ऐसा नहीं है कि इसका मुख्य कारण चेवन प्राश है बलकि ज्यादा तर्वह, पहले से ही इस से पीड़ित लोगों को या तो इसका सेवन ही नहीं करना चाहिए या फिर उसके सेवन से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह ले लेनी चाहिए मद्ध में गैस और उदर वायू उदर का बढ़ना रात में बार बार पेश आप जाना पुरिशों में स्वपन दोश आदी में चेवन प्राशेन लक्षनों को बढ़ा देता है इसलिए इसका इन में प्रयोग हितकारी नहीं माना गया है तो उम्मीद करता हुआ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा कर प्रया हमारे इस वीडियो को लाइक करें कमेंज करें शेयर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों